हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले आईपीओ के बारे में। यस, काफ़ी समय के बाद हम लोगों को एक और आईपीओ देखने को मिल रहा है। और आईपीओ मतलब कौन सा? मेन बोर्ड आईपीओ की हम लोग बात कर रहे हैं। एसएमई आईपीओ की बात करें तो वहाँ पे तो अलॉटमेंट मिलना मतलब तो हर किसी को पता ही है जो अप्लाई कर रहा होगा। बहुत ही छोटे मतलब वो आईपीओ रहते, कोई 20 करोड़ 10 करोड़, बहुत छोटे, ठीक है। सो मेन बोर्ड आईपीओ की अगर हम लोग बात करें तो एटलीस्ट कुछ तो मौका बनता है। वहाँ पे भी अभी कंपटीशन एकदम हेवी हो चुका है, इतने सारे डीमैट अकाउंट ओपन हो चुके हैं। बट फिर भी जैसे मैंने कहा कि लक का पार्ट है भाई, अप्लाई करने के छोड़ देने का, मिल गया तो ठीक है, नहीं मिल गया तो आगे बढ़े, फिर नेक्स्ट कोई आईपीओ आता है तो उसमें ट्राई करने का, ठीक है। कोई सोल्यूशन नहीं, कितने कमेंट्स आते हैं सर कोई हैक, कोई सोल्यूशन, पहले दिन अप्लाई करे दूसरे दिन कितने बजे, अरे बाबा कुछ नहीं होता है ऐसे, ये सब टाइम पास वाली चीज़ें हैं। बहुत सारे लोग इसके ऊपर भी वीडियो बनाते हैं और बेवकूफ़ लोग देखते भी हैं कि कब कितने बजे क्या करना है करके, कुछ नहीं है ऐसा, ठीक है। सो अप्लाई करके छोड़ देना होता है, लक होगा तो मिल जाएगा, ठीक है, नहीं होगा तो आगे बढ़ने का। एनीवेज, सो आईपीओ की बात करेंगे दोस्तों तो कौन से कंपनी का आईपीओ हम लोग को देखने को मिल रहा है? सो AWFIS ऑफिस, तो अभी इसका जो प्रोनाउंसिएशन है ऑफिस करके, मतलब ऑफिस टाइप का ही हम लोगों को नाम देखने को यहाँ पे मिल रहा है और उनका बिजनेस भी उसी प्रकार सा है। कौन सा? ऑफिस टाइप का, मतलब थोड़ा सा चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। तो Awfis Space Solution लिमिटेड, ये दोस्तों इस कंपनी का पूरा नाम, ठीक है। 2014 में ये कंपनी स्टार्ट यहाँ पे हुई थी। हम कंपनी के वेबसाइट के ऊपर भी जाएंगे, थोड़ी सी चीज़ें देखने की कोशिश करेंगे। सो भाई आप क्या क्या प्रोवाइड करते हो, तो आप देख सकते हो ये कंपनी प्रोवाइड करती है is a work space solution provider in India, ठीक है। काम करने का जो स्पेस रहता है ना, वो उससे रिलेटेड जो भी रिक्वायरमेंट वाली चीज़ें होती है वो प्रोवाइड करने की कोशिश ये कंपनी यहाँ पे करती है। ओके, ठीक है। देन क्या क्या आप मतलब अपने ऑफर करते हो वो ज़रा बता दीजिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी ने यहाँ पे बताया है कि इंडिविजुअल्स, स्टार्टअप, जो छोटे बिजनेस होते हैं, एसएमईज की बात करें, लार्ज कॉरपोरेशंस होते हैं, ठीक है, उनको वाइड रेंज फ्लेक्सिबिलिटी का लिए जो वर्क स्पेस का रिक्वायरमेंट होता है वो प्रोवाइड करने की कोशिश ये कंपनी यहाँ पे करती है, ठीक है। अगर मैं आपको इसका थोड़ा सा एक वेबसाइट दिखा दूँ, ये देखो वेबसाइट के ऊपर आ गई, ये है इसकी वेबसाइट ऑफिस करके, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अलग अलग प्रोडक्ट्स यहाँ पे मिल जाएंगे को वर्किंग के लिए, एंटरप्राइज, मोबिलिटी, ठीक है। देन थोड़ा अगर हम नीचे आएंगे तो इनके कुछ उन्होंने ये भी दिखाई, देखिए ऑफिस करके। सो ये हम लोगों को अलग अलग जगह पे चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। ये नोएडा का बात उन्होंने बताया यहाँ पे, ये कोलकाता की अगर हम लोग बात करें, देन उसी के साथ साथ ये कौन सा है, ये गुरुगांव का है, आप नीचे देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है नाम। तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये वर्क स्पेस हम लोग को देखने को मिल रहा है। हैदराबाद में आप यहाँ पे देख सकते हो। देन चंडीगढ़ की बात हम लोग को देखने को मिल रही है, भुवनेश्वर है, बहुत लंबी लिस्ट है, ठीक है, जयपुर है, अलग अलग सिटीज़, कोची का भी है, ठीक है। ऐसा कुछ तो 16-17 सिटीज़ है, अभी हम लोग आएंगे उसी को जानने की कोशिश करेंगे। तो आपको समझ में यहाँ पे आ गया, यस, काम करने से रिलेटेड जो स्पेस होता है वो प्रोवाइड करने का काम यहाँ पे करते हैं। कस्टम ऑफिसेस रहेंगे यहाँ पे, देन मोबिलिटी सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड यहाँ पे कर दिए जाएंगे। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि को वर्किंग से रिलेटेड हम लोग को ये सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हुए देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। देन उसी के साथ साथ और क्या प्रोवाइड करेंगे, वो बाकी सारी चीज़ें फूड बेवरेजेस भी तो प्रोवाइड यहाँ पे करेंगे। सपोर्टिंग IT, IT supports मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विस मिलेंगी, होस्टिंग से रिलेटेड जो भी इवेंट, सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है, ठीक है। देन थोड़ा बिजनेस की बात करें क्या चल रहा है भाई, तो 31 दिसंबर 2023 तक के बिजनेस की बात करें तो अभी तक क्या है 170 अप्रॉक्सीमेटली इनके हम लोगों को सेंटर ऑपरेट होते हुए देखने को मिल रहा है अक्रॉस द इंडिया 16 सिटीज़ में, ठीक है। अभी जो एक एक में आप लोगों को दिखा रहा था वही 16 सिटीज़ हम लोग को देखने को मिल रही थी, ठीक है। देन अगर हम लोग बात करें तो इन्होंने जगह बताई है कितने, अ, मतलब स्क्वायर फीट की हम लोग को जगह देखने को मिले, ठीक है। देन आगे अगर हम लोग यहाँ पे बढ़े तो वही बात बता रहे हैं कि और बिजनेस को एक्सपांड करने की कोशिश यहाँ पे करने वाले कमर्शियल असेट्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। एंड अगर हम लोग आगे बढ़ेंगे तो इनकी जो अगर हम टीम की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो, अ, समवेयर अराउंड 63 डिजाइनर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं एंड प्रोजेक्ट मैनेजर्स भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। ऑब्वियसली 2023 का डेटा था, सो उस हिसाब से ये बाद में डेटा थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है। चलो आ जाते हैं मेन कमाई कितनी की है भाई बिजनेस से, वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो मार्च, मार्च, मार्च और ये दिसंबर, तो ये केवल 9 महीने का डेटा है, ये 12 12 12 महीने का डेटा है, तो डायरेक्ट कंपेयर करने मत जाना, खास करके प्रॉफिट वाला। बाकी असेट बीसेट रेवेन्यू, देन उसी के साथ साथ रेवेन्यू भी नहीं, देन, uh, रिजर्व्स को भी आप चाहो तो कंपेयर कर सकते हो। तो 500 करोड़ का रेवेन्यू, 559 करोड़ का रेवेन्यू, 930 करोड़ का रेवेन्यू, 1350 करोड़ का रेवेन्यू, अ, मतलब नहीं ये तो असेट्स रहेंगे, ये असेट्स है, ठीक है। रेवेन्यू इसके नीचे हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये देखो रेवेन्यू, तो रेवेन्यू मतलब कमाई कितनी हो रही है भाई, 216 करोड़, 278 करोड़, 565, 633 करोड़, मतलब रेवेन्यू भी अच्छा खासा हो रहा है। बट क्या कंपनी प्रॉफिट कमा पा रही है? तो नहीं दोस्तों, कंपनी हम लोग को घाटे में देखने को मिल रही है। कितना, 42 करोड़ का लॉस, 57 करोड़ का लॉस, 46 एंड अभी जाके 18 करोड़ का लॉस फिलहाल तो देखने को नहीं, बट ये 9 महीने का ही है, शायद से क्या पता और भी यहाँ पे बढ़ चुका होगा। ये जो जो डेटा अभी तक का अवेलेबल है उस हिसाब से बातें बताई हुई है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे रिजर्व्स एंड सरप्लस, तो वो भी देख सकते हैं, वो भी माइनस में ही रहेंगे अगर कंपनी प्रॉफिट नहीं कमा रही है तो लगातार रिजर्व्स भी हम लोग को नेगेटिव में ही बढ़ते हुए देखने को मिल जाता है एंड बोरोइंग भी 2 करोड़ 12 10 23 के आसपास देखने को मिल रहे हैं। तो फाइनेंशियल्स की बात करें, इतने कोई भी मजबूत फाइनेंशियल्स नजर नहीं आ रहे, बट एक समझ में आ रहा है दोस्तों कि एकदम इनिशियल स्टेज पे कंपनी का कारोबार चलते हुए देखने को मिल रहा है। तो ऐसा नहीं कि सीधा इसको, अ, खराब बोल देना है करके, बिकॉज कंपनी का मेजर जो फोकस है हम लोग को रेवेन्यू की ओर ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है, वो कंपनी अचीव करते हुए देखने को मिल रही है। तो भविष्य में डेफिनेटली अपनी कंपनी को टर्न अराउंड करके प्रॉफिट में भी ला सकती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे कुछ की इंडिकेटर, सबसे पहले तो कंपनी का मार्केट कैप आप देख सकते हो कितने का है, 2500 करोड़ के आसपास स्मॉल कैप साइज की कंपनी हम लोग को देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की अगर हम लोग बात करें 37% के आसपास देखने को मिल रहा है। डेप्ट टू इक्विटी 0.1 फिलहाल तो नजर आ रहा है, बाकी चीज़ें नेगेटिव में ही देखने को मिल रही है। अच्छा, आप पैसों का करोगे क्या भाई, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले तो कैपेक्स करना है, कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब कंपनी को और बड़ा करना है, कुछ नए सेंटर्स यहाँ पे एस्टेब्लिश करने, ओपन कर रहे हैं। Working capital requirement daily basis के हिसाब से जो पैसा यहाँ पे चाहिए होता है, फंडिंग चाहिए होती है, तो उसका लिए इसका इस्तेमाल करने पड़ेंगे एंड एक्सेट्रा करके यहाँ पे क्या बोला जाता है, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। तो ठीक है, नेक्स्ट अभी आ जाते हैं दोस्तों आईपीओ का डिटेलिंग थोड़ा सा देख लेते हैं, क्या डिटेलिंग चल रही है करके। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखेंगे तो 22 तारीख को आईपीओ ओपन हो रहा है, 27 तारीख को क्लोज होगा। ये टाइम टेबल में हम लोग वापस देख लेंगे। फेस वैल्यू 10 का है, प्राइस बैंड क्या है तो 364 से लेके 83, ठीक है। Then lot size कितने का रहेगा, लगभग 39 शेयर्स का। टोटल साइज कितना है आईपीओ का, लगभग लगभग 600 करोड़ का आईपीओ है, ठीक है। देन 600 करोड़ में से 128 करोड़ जाएगा किसके पास, कंपनी के पास। एंड बाकी ऑफर फॉर सेल देखने को मिल रहा है, जहाँ पे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर अपना माल बेचेंगे जो है लगभग 470 करोड़। एम्प्लॉय होंगे तो छत्तीस रुपये का डिस्काउंट आपको पर शेयर के हिसाब से भी उन्होंने दे दिया है। N S C B S C दोनों के पर लिस्ट यहाँ पे हो जाएगा, फाइन। देन अगर हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो रिजर्वेशन बताया हुआ है, तो क्यू आई बी के लिए तो वही 75% का रिजर्वेशन है। रिटेल के लिए ओहो केवल 10%, तो ज़्यादा रिटेल हम लोगों को शायद से यहाँ पे देखने को मिलेंगे भी नहीं, केवल 10% का ही है। एंड अगर हम लोग एच एन आई की बात करें तो वो 15% हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करेंगे तो टाइमलाइन अगेन 22 तारीख को बुधवार को ओपन होगा, 27 मंडे को यहाँ पे क्लोज हो जाएगा, ठीक है। सैटरडे संडे बीच में आ रहा है, इसलिए 5 दिन देखने को मिल रहा है। 28 तारीख को पता चलेगा कि किसको अलॉट हुआ है नहीं हुआ है। 29 तारीख को शेयर्स मिलेंगे, नहीं मिले तो रिफंड आपको आ जाएगा। एंड लिस्ट कब होने वाला है, 30 मई को एक और नई कंपनी हमारे शेयर बाजार में लिस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो ठीक है, ये तो बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जिसको हम लोग कवर करने की कोशिश यहाँ पे की है। बाकी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है, ये जो कैटेगरी रहती है रिटेल कैटेगरी, मिनिमम एक लॉट के लिए यहाँ पे रहेगी चीज़ें। यूजुअली देखा गया तो ये भी आईपीओ ओवर सब्सक्राइब होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको पता है GREY MARKET PREMIUM जिस कंपनी का हेल्दी नज़र आ जाता है यूजुअली वहाँ पे हम लोगों को अच्छा रिस्पॉन्स देखने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं, ठीक है। देन मैक्सिमम आप देख सकते हैं 2 लाख के नीचे। Then small H N I की अगर हम लोग बात करें 2 के ऊपर बट 10 के नीचे, और बिग एच एन आई की बात करें तो 10 के ऊपर हम लोग को देखने को मिल जाता है। इस सवाल को मैंने काफ़ी बार कवर किया है, ठीक है, रिपीटेडली कवर किया है। कौन सा सर, अगर मैंने बिग एच एन आई में अप्लाई किया, ठीक है, कितना 67 लॉट के लिए 2600 शेयर के लिए 10 लाख मैंने लगा दिए, ठीक है, और मेरा नाम अगर आ गया और अगर आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हो गया तो मुझे क्या ये वाले लॉट लग जाएंगे? नहीं, मैंने कितनी बार कहा आपको मिनिमम वाला जो लॉट रहेगा 2 लाख वाला वो मिल जाएगा अगर ओवर सब्सक्राइब हुआ है तो। तो इसलिए तो बोला जाता है अगर कोई भी आईपीओ अगर आपको लगता है ओवर सब्सक्राइब होने वाला है तो वहाँ पे हमेशा मिनिमम वाला ही आप लोगों को चीज़ें मिलेगी, ठीक है। तो ये भी चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम लोग देखेंगे तो प्रमोटर ने काफ़ी डाइल्यूट किया है, 41% ही उनके पास यहाँ पे बचा हुआ है, और इसके बाद शायद से और भी हम लोग को बड़ा डाइल्यूशन उनके और देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा शेयर होल्डिंग पैटर्न हम लोग को प्रमोटर की नीचे भी जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है, ठीक है। कंपनी की वेबसाइट को तो ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया, आप चाहो तो और भी जाके चीज़ों को डिटेल में स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। अभी आ जाते हैं एकदम इंपॉर्टेंट चीज़ की और कौन सा, grey market premium. So grey market premium फिलहाल तो कितना चल रहा है तो आप देख सकते हो AWFIS Space Solutions IPO का GREY MARKET PREMIUM चल रहा है 43% का। सो 43% एक अच्छा जीएमपी यहाँ पे माना जाता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों ने क्या करना है, अलर्ट रहना है, सावधान रहना है, क्योंकि कंपनी लॉस में देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो जीएमपी आप लोगों ने ज़रूर बार बार यहाँ पे चेक करना चाहिए कि जब भी आप अप्लाई करने यहाँ पे जा रहे हो तो जीएमपी में कोई बहुत बड़ा नेगेटिविटी बदलाव तो नहीं आ रहा है करके, ठीक है। तो उस हिसाब से अलर्टनेस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रहने वाली है। बट हम कह सकते हैं करंट सिनेरियो के हिसाब से तो हम लोग को जीएमपी तो अच्छा देखने को मिला है। 383 का अगर टॉप प्राइस बैंड भी पकड़ कर चले तो एक सौ पैंसठ रुपये का हम लोगों को प्रीमियम जी GREY MARKET PREMIUM उसके ऊपर मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अब ये कितना फ्लक्चुएट करता है वो देखने वाली बात यहाँ पे ज़रूर रहेगी। जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा कि आईपीओ में काफ़ी सारे लोग आखिरी दिन भी यहाँ पे अप्लाई करते हैं, वो एक सेफेस्ट ऑप्शन यहाँ पे रहता है। क्लोज कब होने वाला है? 27 मई को। तो ज़रूर एक बार चेक कर लेना 26-27 मई को कि इसका जीएमपी कितना है करके, ठीक है। क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि कंपनी लॉस में देखने को यहाँ पे मिल रही थी, लॉस भले ही हम लोग को कम होते हुए देखने को मिल रहा था, बट फिर भी ये थोड़ा सा अलर्टनेस आप लोगों ने ज़रूर मेंटेन करके रखना चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।